दोस्तों, मैं सुप्रिया आप सभी को SUPRIYA EDUCATION HUB YouTube channel पे स्वागत करती हूँ। आज के वीडियो में क्या देखने वाले हैं, जैसा कि आप सभी को पता है 18 अक्टूबर से 21 से 24 सेशन वालों की एग्जामिनेशन स्टार्ट हो रही है, ठीक है। तो एग्जामिनेशन स्टार्ट हो रहा है वो तो ठीक है, और कल से आप लोगों के कॉलेज में एडमिट कार्ड भी मिलेगा। आप लोगों को लग रहा होगा कि इसे संडे है तो मिलेगा नहीं, लेकिन बहुत सारे कॉलेज में संडे को भी मिलेगा। तो आप लोग पता कर लीजिए आपके कॉलेज में अगर मिल रहा है तो जाके ले सकते हैं, ठीक है। बहुत सारे कॉलेज में संडे को मिलेगा ऐसा बताया गया है। तो चलिए, आप लोगों किस कॉलेज में है और आप लोगों का सेंटर कहाँ पड़ा है मैं सभी का बताऊंगी, ठीक है। बहुत सारे जगह आप लोगों को पहले भी सेंटर लिस्ट वायरल हुआ था, वो आप लोगों के पास भी गया होगा, लेकिन वो ऑफिशियल नहीं था। आज आप लोगों का है, ये देखिए, ये जो आया है ना मेरे पास, ये ऑफिशियल आया है। क्यों इसको ऑफिशियल क्यों कह सकते हैं? क्योंकि ऑफिशियल सेंटर लिस्ट वो होता है जिसमें नीचे में सिग्नेचर रहता है और डेट सब कुछ लिखा रहता है। और पहले जो आया था ना तो उसमें सेंटर, उसमें डेट वगैरह नहीं था और न ही किसी का सिग्नेचर था। तो चलिए मैं अच्छे तरीके से समझाती हूँ कि आप लोगों का सेंटर कहाँ पर है। अगर आप लोग doctor R M L S college के स्टूडेंट हैं या फिर इस्लामिया डिग्री महाविद्यालय शाहपुर के हैं, कांटी के, ठीक है, या फिर आरसी कॉलेज सकरा के हैं, तो आप तीनों कॉलेज के स्टूडेंट का सेंटर जो है ना वो एल एस कॉलेज में दिया गया है, ठीक है। चलिए, अगर आप M P S science college से है या डॉक्टर जगन्नाथ मिश्रा कॉलेज से है या रामेश्वर महाविद्यालय मुजफ्फरपुर के है, ठीक है, तो आप लोगों का सेंटर कहाँ दिया है? तो आप लोगों का सेंटर दिया है आर डी एस कॉलेज मुजफ्फरपुर में। अगर आप एल पी शाही महाविद्यालय कॉलेज के हैं, श्यामनंदन सहाय कॉलेज के हैं, ओरक ठाकुर मेमोरियल डिग्री महाविद्यालय मोतीपुर संध्या मुजफ्फरपुर के हैं, तो आप सभी का सेंटर दिया है M P S science college में, ठीक है। और अगर आप लोग एल एस कॉलेज के स्टूडेंट हैं या फिर J B S D college के स्टूडेंट हैं तो आप लोगों का सेंटर दिया है रामेश्वर महाविद्यालय। अगर आप लोग R B V M college के स्टूडेंट हैं या फिर M S K V college के स्टूडेंट हैं तो आप लोगों का सेंटर कहाँ दिया है? एम डी डी एम कॉलेज में दिया है, ठीक है। अगर आप लोग R B V M college से या M S K V college से तो आप लोगों का सेंटर M D D M college में है। अगर आप एल एन टी कॉलेज में हैं या फिर P T Yamuna Karji college, P T Y K G के नाम से जानते होंगे, P T Yamuna Karji college Bagahi Kharauna Dholi Muzaffarpur, तो आप लोगों का doctor R M L S college में सेंटर दिया है, ठीक है। और अगर आप लोग एम डी डी एम कॉलेज के हैं ना, अगर आप लोग अगर आप लोग एमडीडीएम कॉलेज के हैं तो आप लोगों का सेंटर आरबीवीएम कॉलेज में दिया है। और अगर आप लोग श्री राम जानकी स्वामी, और ये देख सकते हैं क्या लिखा हुआ है, आप लोगों को क्लियर दिख भी रहा होगा। और रीतलाल सुरदीप यादव डिग्री महाविद्यालय मुजफ्फरपुर से है तो आप लोगों का कॉलेज नीतीश्वर महाविद्यालय में दिया है। और अगर आप लोग का आरडीएस कॉलेज मुजफ्फरपुर में या नीतीश्वर महाविद्यालय मुजफ्फरपुर में है तो आप लोगों को श्याम नंदन सहाय कॉलेज में सेंटर दिया है। अगर आप लोग महेश प्रसाद सिंह महाविद्यालय बेला मुजफ्फरपुर के हैं या फिर Geeta PD Singh college of commerce Muzaffarpur या फिर भगवान महावीर कॉलेज के स्टूडेंट हैं तो आप सभी का centre doctor Jagannath Mishra college Muzaffarpur में दिया है, ठीक है। और अगर आप लोग आरएसएस जो चाह में है तो आप लोगों का सेंटर भगवान महावीर कॉलेज मुजफ्फरपुर में दिया है। ऐसे आप लोग अच्छे तरीके से देख लीजिए खुद ही, ठीक है। मैं इतना एक्सप्लेन इसलिए की थी क्योंकि पिछली बार जब मैं एक बार बताई थी तो उन लोगों को नहीं समझ में आया था, तो मैं पीडीएफ आप लोगों को दिखाई देती हूँ। राइट साइड में देखिए, आप लोग जिस कॉलेज में पढ़ते हैं ना तो वो राइट साइड में देखिए। राइट साइड कहने का मतलब है इधर, इस साइड देखिए आप लोग किस कॉलेज में है, और इस साइड उसी के सामने में देख लीजिए इधर जो आप लोगों का सेंटर पड़ा है। तो ये रहा आप लोगों के लिए सेंटर लिस्ट, ठीक है। किसके लिए सेंटर लिस्ट है ये? 21 से 24 पार्ट वन स्टूडेंट के लिए सेंटर लिस्ट जारी कर दिया गया है और ये ऑफिशियल है, ठीक है। आप लोग यहाँ से अच्छे तरीके से देख लीजिए। तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye and thanks for watching my video and thanks for coming SUPRIYA EDUCATION HUB. Okay, thank you, bye.